क्या आप उन बच्चों में से हैं जो Commerce लेना चाहते हैं? क्या आप उन बच्चों में से हैं जो कि मार्क्स के चक्कर में Commerce लेना चाहते हैं, या वो हैं जो कि इच्छा के चक्कर में Commerce लेना चाहते हैं? आप सोच रहे हैं कि साइंस मैथ्स अपने से शायद होगी, Commerce करने में थोड़ा सा इंटरेस्ट आ सकता है और आर्ट्स जो है हमें मिलती है पर हमें लेनी नहीं है, बुलाती है मगर जाने का नहीं। तो बेटा जी अगर आप Commerce के बारे में और जानना चाहते हैं, पता करना चाहते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कौन से सब्जेक्ट को पढ़ा जाता है, कौन से सब्जेक्ट को रटा जाता है, ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है जो Commerce में सबसे मुश्किल कहलाया जाता है और ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है जो Commerce में सबसे आसान कहलाया जाता है, कौन से बच्चे को Commerce लेनी चाहिए और किस बच्चे को Commerce से बिल्कुल दूर रहना चाहिए, ये सारी जानकारी आज की वीडियो में आपको मिलने वाली है। Hi guys and welcome back to another video. मेरा नाम है Gaurav Jain, मैं कहलाता हूं Commerce King. पिछले पांच सालों के अंदर करीब पंद्रह लाख बच्चों को हमने यहां पर उनके सपने साकार करवाए हैं। अब बारी आपकी है, तो चलो मेरे साथ रेलगाड़ी पकड़ते हैं और Commerce की गाड़ी जो है ना जनाब, यूनिटी की गाड़ी होती है, तो चलिए साथ मिलकर चलते हैं। तो बेटा जी अभी आप ये वाले सब्जेक्ट पढ़ के आए हैं जिसमें साइंस है, आर्ट्स, ओ, साइंस है, मैथमेटिक्स है, इंग्लिश है, सोशल है, हिंदी है, हो सकता है कंप्यूटर्स हो। तो ये कुछ पांच छह सब्जेक्ट आप पढ़ के आए हैं। अब बेसिकली क्या होता है, जब हम टेंथ से इलेवेंथ में जाते हैं ना, तो किसी एक दो सब्जेक्ट्स को लेकर हम बहुत ज्यादा स्पेसिफिकली चले जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल जो लोग साइंस लेना चाहते हैं वो पर्टिकुलरली इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर घुसते हैं जहां पर उनको फिजिक्स, केमिस्ट्री और ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। पर Commerce एक ऐसी फील्ड है जो कि बिल्कुल रॉ है, बिल्कुल नई है, यानी कि आपने दसवीं तक Commerce का ए भी नहीं देखा था। तो बेटा दो धारी तलवार है। पहली धार तो इसके अंदर यह है कि अगर आप लोगों के चालीस, पचास, साठ, सत्तर परसेंट नंबर भी आए थे ना, तो भी आप Commerce में आके टॉपर बन सकते हो। टॉपर बनने की इससे बढ़िया अपॉर्चुनिटी कहीं नहीं मिलेगी, क्योंकि Commerce के अंदर जितने भी सब्जेक्ट होते हैं वो सारे रॉ होते हैं, बिल्कुल जीरो से पढ़ते हैं। जैसे हमने एबीसीडी पढ़ी थी, उसी प्रकार से Commerce की एबीसीडी आपको class 11th में सिखाई जाती है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि मुझे अपने लेवल को और अच्छा लेके जाना है, पचास परसेंट से सौ परसेंट, नब्बे परसेंट का टारगेट रखना है और इसलिए मैं Commerce लेना चाहता हूं, तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। Commerce के अंदर जो सब्जेक्ट आपको देखने को मिलते हैं वो है आपका economics, accountancy, business studies, English, physical maths या आईपी, इन तीनों में से ऑप्शंस बेसिकली मिल जाते हैं। मतलब mathematics is not compulsory in commerce, mathematics बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं होती है, ठीक है जी। इन पांच सब्जेक्टों में से तीन सब्जेक्ट हैं जो कि Commerce की रीढ़ की हड्डी कहलाते हैं जनाब, वो है ये तीन subject, economics, accounts and business studies. These are three subject जो कि Commerce की रीढ़ की हड्डी कहलाते हैं। अब हम जरा इस रीढ़ की हड्डी को थोड़ा सा परखते हैं और आपको बताते हैं कि जो रीढ़ की हड्डी है इसका काम क्या होता है, यानी कि ये तीनों सब्जेक्ट क्या होते हैं और कैसे हमें पढ़ने होते हैं। सबसे पहले हम सबसे बड़ी हड्डी के पास चलते हैं जो कि है जनाब अकाउंटेंसी।
अकाउंटेंसी कैसा होता है? देखो, मैं आपको सब्जेक्ट के अंदर नहीं लेके जाऊंगा, मैं आपको बस एक ओवरव्यू समझा रहा हूं कि अकाउंटेंसी में करते क्या है। जैसे फॉर एग्जांपल तारक मेहता का उल्टा चश्मा जनाब सबने देखा होगा। तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा के अंदर एक अब्दुल मियां की सोडे की दुकान है, जहां पूरा का पूरा पुरुष मंडल रात को बैठकर सोडा पीता है, पर जनाब आज तक किसी ने पैसे नहीं दिए। वो क्या करते हैं, वो अब्दुल के खाते, मतलब अब्दुल अपनी किताब में हर एक व्यक्ति का, भले जेठा हो या भिड़े हो या तारक मेहता हो या हाथी हो या सोडी हो या पोपटलाल हो या अय्यर हो, इन सब का एक एक पेज बनाता है और उन पे उनके खाते में बैलेंस लिखता है। हाँ भाई आज एक सोडा दस रुपए, कल एक सोडा बीस रुपए, और जब वो पेमेंट कर देते थे उन टोटल में से उस पेमेंट को माइनस कर देता है और वो खाता वहीं खत्म हो जाता है। तो बेसिकली एक मैंने छोटा सा एग्जांपल दिया कि अकाउंटेंसी है क्या। अकाउंटेंसी के अंदर बेसिकली हम दुनिया भर के सारे के सारे ट्रांजैक्शंस को एक स्पेसिफिक तरीके से लिखते हैं। हम कंपनी शुरू करने में, माने एक बात बताऊं आपको, बिजनेस का जो लिखने वाला कार्य होता है ना, बिजनेस का जो लिखने वाला कार्य होता है ना, वो सारा अकाउंटेंसी के अंदर आता है। यानी कि कैसी चीजें आ रही हैं, कैसी चीजें जा रही हैं, अगर हमने इतना करा, ये करा, वो करा, तो कैश में कितना पैसा रह गया, जनाब बैंक में कितना बैलेंस होना चाहिए था, जनाब जो मशीन है वो कब खरीदनी चाहिए, जो मशीन है वो कब बेचनी चाहिए, अगर कंपनी की बैलेंस शीट में ये है तो इसका मतलब क्या होता है। हर्षद मेहता स्कैम 1992 हर एक व्यक्ति ने देखी हुई है। तो स्कैम 1992 के अंदर हर्षद मेहता जब स्टार्टिंग में किसी भी चीज को देखता था, किसी भी कंपनी में शेयर में इन्वेस्ट करता था, तो वो पहले उसकी बैलेंस शीट या फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखता था। तो बेसिकली वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बैलेंस शीट हम लोग बनाते हैं, ठीक है जी। जब आप इलेवेंथ में आएंगे तो आपको ये सारी चीजें बनानी पड़ेंगी। जब आप ट्वेल्थ में आएंगे तो आप एक कंपनी खोलोगे, जिस कंपनी के मालिक होंगे, जिस कंपनी के शेयर बिक रहे होंगे, आपको उन सारी चीजों को देखना है, आपको शेयर बेचने हैं, आपको शेयर खरीदना है, और बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। हाँ, अकाउंटेंसी में थोड़ा सा टोटलिंग वाला कॉन्सेप्ट आ जाता है, है ना, पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि इसमें प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ऐड करने का कॉन्सेप्ट आ जाता है, पर यह नहीं कहूंगा कि मैं आपको ऐड करना आता है तो आप Commerce ले लो, नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है जी। तो इसके अंदर सारी की सारी चीजें आती है, ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने से लेकर एंड करने तक, साल शुरू करने पे धंधे में जो जो चीजें रिकॉर्ड होती हैं वहां से लेकर साल खत्म होने पे हमारा कितना प्रॉफिट निकला है, कितना लॉस निकला है, इन सारी चीजों के बारे में जब हम बात करते हैं तो वो अकाउंटेंसी के अंदर आता है, ठीक है। तो writing of your whole business in a particular book is basically known as accountancy. जनाब दूसरी जो चीज होती है ना वो बिजनेस है। अब बिजनेस क्या है ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। बिजनेस क्या है, बिजनेस कैसा होता है, बिजनेस में कौन काम करता है, एक फलाना प्रकार का बिजनेस कैसा होता है, मैनेजर कैसे रखते हैं, मैनेजर का काम क्या होता है, मैनेजर किस प्रकार से काम करता है, फंड कहां से पैसा ले, मतलब फंड कहां से आता है, मार्केट में शेयर कैसे इश्यू होते हैं, स्टॉक मार्केट कौन सी चिड़िया का नाम है, ब्रांडिंग कैसे करते हैं, किसी भी चीज को बेचते कैसे, सेलिंग कैसे करते हैं, किसी भी चीज की मार्केटिंग कैसे करते हैं। अगर आप मेरी तरह इन सारी चीजों को लेकर बहुत ही ज्यादा उत्साहित होते हैं कि जनाब ये ऐसी चीजें हैं जिनको करने में बड़े, मुझे बड़े अंदर से मजे आते हैं, तो business studies is completely for you. Business studies के अंदर हम बेसिकली कंप्लीट बिजनेस को देखेंगे। दो प्रकार की है Business studies जनाब, क्लास 11th की और क्लास 12th की। 11th की Business studies आउटर बिजनेस को बताती है। आउटर बिजनेस का मतलब है कि आपको दिखाएगी कि हाँ भाई ये फलाना ऑर्गेनाइजेशन है, ये देखो ऐसी है, ये रिटेलर कहलाता है, ये होलसेलर कहलाता है, ठीक है, ये डिस्ट्रीब्यूटर कहलाता है, रिटेलर का ये काम होता है, डिस्ट्रीब्यूटर का ये काम होता है, आपको सामान एक्सपोर्ट करना है तो कौन सा लाइसेंस लगेगा, ये सारी चीजें। जबकि क्लास ट्वेल्थ की जो है ना वो इनर बिजनेस है। इनर बिजनेस का मतलब आपको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लेके जाया जाएगा कि अब मैं पहुंच चुका हूं, ये मेरे वर्कर हैं, इनको कैसे काम दूंगा, ये एम्प्लॉय है, इसका क्या काम होता है, ये मैनेजर है, ये क्या क्या कर सकता है, इंफॉर्मेशन कैसे एक जगह से दूसरी जगह पहुंचती है, वो सारा काम आपको Business studies में सीखने को मिलेगा। तो जितने भी बच्चे बिजनेस को लेकर, धंधे को लेकर थोड़े बहुत एक्साइटमेंट में हैं, उन सभी के लिए Business studies सबसे क्लासी सब्जेक्ट होने वाला है। ठीक है जनाब। तीसरा और अंतिम सब्जेक्ट, जो तीसरा पिलर होता है वो जनाब होता है इको। इससे मुझे बड़ा प्रेम है। Economics जो है, अगर आप कुछ बच्चे सोचेंगे सर हमने एसएसटी पढ़ी थी, बहुत बोरिंग थी, तो बेटा जो एसएसटी बोरिंग थी ना, वो एसएसटी हिस्ट्री के चक्कर में बोरिंग थी, वो एसएसटी ज्योग्राफी के चक्कर में बोरिंग थी। Economics से तेरे को हमेशा ही प्यार था, चाह के थोड़ा सा बैकग्राउंड यूं कर, थोड़ा सा रिटर्न आ, Economics से तेरे को हमेशा ही प्यार था। कैसे वो छोटी सी बच्ची का एग्जाम्पल दिया जाता है कि वो आटे वाले के पास गई, बिस्किट वाले के पास गई, डबल काउंटिंग हो गई, जीडीपी हो गई, फलाना हो गई, मनी क्या है, पैसा कैसे चलता है, पहले बार्टर सिस्टम, ये सारी चीजें बेसिकली Economics में आती हैं। तो Economics क्या है? Economics is also about sort of money related concept. ठीक है जी, मनी रिलेटेड कॉन्सेप्ट को हम जब अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ते हैं, मतलब इकोनॉमी के साथ जोड़ते हैं, इंडियन इकोनॉमी के साथ जोड़ते हैं, वो तुम्हारे Economics के अंदर आती है। ठीक है जी। तो ये देखो, यहां आपको एक चीज देखने को मिल रही होगी, चाहे हम अकाउंटेंसी की बात करें, चाहे बिजनेस की बात करें, चाहे इको की, they all are primary related to one common thing which is primary known as money और फाइनेंस। तो बेसिकली Commerce ऐसे व्यक्ति को लेनी चाहिए जिसको इस टॉपिक में ज्यादा इंटरेस्ट है, जिसको इस टॉपिक के अंदर ज्यादा इंटरेस्ट है, क्योंकि ये तीनों चीजें कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको पैसे के आसपास लेके जाएंगे। मतलब पैसा कमाने की बात नहीं कर रहा हूं, पैसे के साथ खेलने से लेकर जाएंगे। यार इसमें भी पैसे की बात कर रहे हैं, इको में भी पैसे की बात कर रहे हैं और बिजनेस के अंदर भी पैसे की बात कर रहे हैं। तो वो सभी व्यक्ति जो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पैसे से थोड़ा सा प्रेम रखते हैं, थोड़ी सी इच्छा रखते हैं, तो आपके लिए Commerce बनी है जनाब। अब बात आती है कि Commerce में कितना पढ़ना पड़ता है, भाई बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो जनाब Commerce एक ऐसी stream है जो कि प्रेम मांगती है, पढ़ाई नहीं। जो कि प्रेम मांगती है, पढ़ाई नहीं। इसका तात्पर्य यह है कि बेसिकली अगर आप Commerce के अंदर आते हैं तो आपकी 11th क्लास जो है ना, थोड़ी हंसी में, थोड़ी मुस्कुराहट में, थोड़ी सी मस्ती में और छोटी सी पढ़ाई के अंदर निकलेगी, जहां आपको सिर्फ ये समझाया जाएगा कि भाई साहब 12वीं के लिए ये ये चीजें तू पढ़ ले, यानी कि थोड़ा सा कैजुअल नेचर वाली Commerce होती है। मतलब साइंस की तरह ऐसा नहीं कि आठ आठ दस दस घंटे पढ़ना पड़ता है। मतलब हम जब अपने फाइनल एग्जाम में बैठे ना तब भी हम दो चार घंटे में पढ़ के उठ जाते हैं। ये फाइनल एग्जाम बता रहा हूँ, बिल्कुल बोर्ड एग्जाम, ठीक है, साइंस वालों की तरह नहीं कि आठ आठ दस घंटे पढ़ना पड़ता है। तो वो बच्चे जो कि ज्यादा देर बैठ नहीं सकते पर पैसा रिलेटेड बात हो तो थोड़ी देर रख के सुन लेंगे, वो वाले व्यक्ति Commerce लेने के लिए सबसे बेहतर है। Commerce में सबसे हार्ड सब्जेक्ट जो माना जाता है, वैसे तो कोई सा नहीं होता, पर अकाउंटेंसी को थोड़ा सा हार्ड माना जाता है क्योंकि इसके अंदर थोड़े से क्वेश्चन होते हैं जो कि सॉल्व करने पड़ते हैं, ठीक है ना। सॉल्व को तो कुछ नहीं है, अगर आप करना सीख जाओगे ना तो हो जाएगा। बेसिकली थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है, थोड़ा सा इसको करने में थोड़ा सा समय लगता है, हर क्वेश्चन करने में 10-15 मिनट करीब लग जाते हैं, ठीक है जी। Business studies एक थोड़ा सा थ्योरेटिकल सब्जेक्ट आ जाता है जिसके अंदर हमें थ्योरी काफी देखने को मिल जाती है, ठीक है। Economics is a combination, तो यहां पर आपको थ्योरी भी मिलेगी और न्यूमेरिकल भी मिलेगी। जनाब 11वीं की इको जो है ना वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, 12वीं की उससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है जी। तो जो भी बच्चे इस पूरे सिनेरियो में फिट हो रहे हैं ना, उन सबको Commerce ले लेनी चाहिए। अब एक चीज बेटा ध्यान रखना, Commerce आपको बिल्कुल जीरो से पढ़ाती है, तो 10वीं तक आपका रिजल्ट भले ही टॉपर था भले ही जीरो था, आपको पढ़ना है एबीसीडी से ही है, आपको बिल्कुल एबीसीडी से ही पढ़ना है। तो मौका आपके पास होगा कि अपनी पूरे के पूरी इमेज को बदल डालो, क्योंकि Accounts आपने पहले नहीं पढ़ी होगी, बिजनेस आपने पहले नहीं पढ़ी होगी और Economics आपने पहले नहीं करी होगी। पर इस चीज के लिए एक बात ध्यान रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इंपॉर्टेंट बात यह है जनाब कि आप लोग Commerce के अंदर जब आते हैं तो पढ़ाई इंपॉर्टेंट नहीं है, पढ़ते कैसे हैं ये बहुत ज्यादा जरूरी है। अकाउंटेंसी को कैसे पढ़ते हैं ये बहुत ज्यादा जरूरी है। बिजनेस में क्या अप्रोच रखते हैं ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ज्यादा पढ़ने से बेहतर है कि आपको एक मेंटोर पकड़ना पड़ेगा जो कि आपको ये पूरी कहानी समझाएगा कि कैसे Commerce की शुरुआत की जाती है, क्योंकि कोई भी नई चीज करने के लिए हमारे पास एक गाइडेंस होनी चाहिए और वो गाइडेंस आपको जरूर प्रोवाइड करी जाएगी। आप मिलते हैं, ध्यान रखो भाई वो गाइडेंस आपको कहां मिलने वाली है भाई साहब, वो मिलेगी आप लोगों को Economics on Tips, Accounts Adda, Commerce 365, इन्हीं चैनलों के ऊपर, क्योंकि यहां पर हम और हमारी पूरी टीम आपको Commerce के लिए वेलकम करने के लिए बिल्कुल दिलो जान से तैयार है, ठीक है जी। तो मिलते हैं बेटा आप लोगों से अगली क्लास के साथ। Commerce से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, रिलेटेड टू बुक्स हुआ या मैथमेटिक्स हुआ या विदाउट मैथमेटिक्स हुआ, कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना, मैं वापस आऊंगा इन सारे डाउट्स को क्लियर करने के लिए। और तैयार हो जाओ बेटा जी, आपके स्वागत की तैयारी हम लोग करके बैठे हैं। मिलते हैं आप सभी से, till then guys keep on watching, good night. Channel को सब्सक्राइब करो, मिलते हैं, गुड नाइट, बाय बाय, नमस्कार।
वक्त के बस्ते से थोड़ी नींद लपेट कर सपनों में थोड़ी उम्मीद क्रेडिट करते हैं। मीलों चल गुमराह हो चुके कितना ही और एक कोशिश तो और कर ही सकते हैं। गुजरते राहों में कुछ चेंज कर नई राहें बनाते हैं। अब घर बैठे ही जो सोचती उसे हासिल भी करते हैं। Now join with Unacademy subscription and excel in your commerce stream through live interactive classes, test series, doubt sessions, and more with top educators in India. Subscribe to this channel and hit the bell icon. Let's crack it.